परंपरा एक ऐसी गांठ है जिसे तोड़े ना टूटे। यूं कहें कि उसे तोड़ने की बहुत लोग कोशिश करते हैं पर टूटता नहीं है। हम आपको एक कहानी सुनाते हैं। कहानी अगर किसी की धार्मिक भावना को आहत करता है तो हम माफी पहले ही चाहते हैं। कहानी यह है कि एक राजा था और एक रानी थी, उसके एक बेटे थे और जब राजा खाना खाता था तो उसके इर्द गिर्द एक बिल्ली आकर के बार बार उसके साथ खाना खाने लगती थी। राजा बार बार परेशान रहता था, उसको बाहर कर करके फिर खाना खाता, फिर बिल्ली आकर के खाना उसके साथ खाने लगती। राजा एक दिन परेशान हुआ, परेशान होकर के बिल्ली को क्या किया, एक लोहे का सिक्कड़ से बांध दिया। बांध कर करके उसको अलग से खाना खिलाने लगा वहीं पर। फिर राजा और रानी की मृत्यु हो जाती है। उसका एक बेटा था। राजा और रानी की मृत्यु के बाद उस बिल्ली की भी मृत्यु हो जाती है और बिल्ली का अंतिम संस्कार कर दिया जाता है। पर उस जब उसका बेटा बड़ा होता है तो उसको खबर मिलती है उसके अ, सेनाओं से कि आपके पिता बिल्ली पाला करते थे। तो बेटा बहुत प्रसन्न हुआ, कहा कि हमारे पिता इतने महान थे कि बिल्ली पाला करते थे, हम भी आज से बिल्ली पालेंगे। बिल्ली पालने का सिलसिला शुरू हुआ और राजा का बेटा एक बिल्ली लाया शहर से खरीद करके और बिल्ली को उसी सिक्कड़ से जिसमें उसके पिता एक बिल्ली को बांधे थे उसी सिक्कड़ से बांध दिया और ये कहा, पूरे क्षेत्र में ये ढिंडोरा पिटवाया कि हमारे पिता बिल्ली पाला करते थे। वही हाल आज धर्म का है। धर्म के ठेकेदार जो जिस रूप से तैयार किया गया था धर्म में कि बिल्ली पालने की प्रथा उसके बेटे को जिस ढंग से बताया गया कि हमारे पिता बिल्ली पाला करते थे, जितना गर्व से एक बेटा यानी कि राजा का बेटा कह रहा था कि हमारे पिता बिल्ली पाला करते थे, पर उसकी सच्चाई कुछ और थी। उसको, उसके बेटे को यह पता नहीं था कि उसके पिता एक बिल्ली से परेशान हो गए थे, इसलिए उस बिल्ली को सिक्कड़ से बांध दिए थे। ना ही इस, ये कोई शान की बात है और ना ही कोई शौकत की बात है। फिर भी उसका बेटा गर्व से कहता था कि हमारे पिता दिल्ली बिल्ली पाला करते थे। वही हमारे धर्म में हो रहा है। धर्म में बहुत पहले परंपरा बनी ही बनी थी और उसका आधार क्या था किसी को पता ही नहीं कि कैसे होता है और क्यों हुआ है। बस वो आधार पे चल रहे हैं कि नहीं, हम भी वही करेंगे जो हमारे पूर्वज करते आ रहे थे, ये हमारी परंपरा था। हिंदू धर्म में भी ऐसा ही हाल है और इस्लाम धर्म में भी ऐसा ही हाल है। इस्लाम धर्म की बात करें तो सात सौ ईस्वी में इस्लाम धर्म आया और अभी तक उसमें जो कुरान में लिखा हुआ है उसमें कोई भी करेक्शन नहीं हुआ है और वो अभी तक चलता आ रहा है कि नहीं, जो सात सौ ईसा पूर्व लिखा गया था सात सौ ईस्वी में वही सही है और उसमें अभी तक कोई करेक्शन नहीं हुआ है। और कहीं कोई भी मुस्लिम से, चाहे वो बुद्धिजीवी वर्ग हो चाहे वो किसी भी वर्ग का हो, कोई भी मुस्लिम इस्लाम धर्म के विरुद्ध नहीं बोलेगा। अब कहेंगे कि इस्लाम धर्म बहुत डेवलप है, सऊदी अरब की बात करेंगे तो जनाब सऊदी अरब क्या डेवलप किया है और आपका उसकी सच्चाई बताते हैं।
क्या आपको लगता है कि बड़े-बड़े मॉल बन जाने से, बड़े-बड़े बिल्डिंग बन जाने से डेवलपमेंट हो जाता है, मेट्रो सिटी आ जाने से डेवलपमेंट हो जाती है? तो नहीं साहब, मानसिकता बदलनी होगी तभी डेवलपमेंट आएगी। हाल फिलहाल की अब घटना है, हाल फिलहाल का ये रिपोर्ट है कि अब जाकर के सऊदी अरब में महिलाओं को बुर्का पहनने से आज़ादी मिली, यानी कि महिलाओं पर जो थोपा गया था कि आप बुर्का पहनेंगे ही पहनेंगे, उससे अब जाके आज़ादी मिली है। तो आप सोच सकते हैं कि जो अपने आप को डेवलप कंट्री कहते हैं, सऊदी अरब की जितने भी देश है आसपास के, वो डेवलप कंट्री कहते हैं और खास करके वो इस्लामिक स्टेट है, इस्लामिक राष्ट्र है और वो अपने आप को डेवलप कहते हैं। तो साहब, जब तक आपकी मानसिकता डेवलप नहीं होगी तब तक आप डेवलप नहीं है। यही हिंदू धर्म में भी है, हिंदू धर्म में भी कई खामियां हैं, पर हिंदू धर्म की सबसे एक बड़ी बात है कि अगर हिंदू धर्म में कुछ गलत हुआ है, कुछ गड़बड़ी है, तो हिंदू धर्म के जो बुद्धिजीवी वर्ग है उसके खिलाफ बोलने के भी काम किया है। उसके खिलाफ बोले हैं कि हाँ, राम ने अपनी पत्नी को जब वनवास से लाए थे तो उनको अग्नि परीक्षा देनी पड़ी, तो ये हिंदू धर्म के बुद्धिजीवी वर्ग बोलने का काम किए और कहे कि नहीं, यहाँ पर राम गलत थे। वहीं इस्लाम धर्म की बात की जाए तो इस्लाम धर्म में कोई भी बुद्धिजीवी वर्ग ये निकल के नहीं आता ये खड़ा होकर कहने के लिए कि नहीं, इस्लाम धर्म में भी कुछ संशोधन की आवश्यकता है। हालांकि हिंदू धर्म में बहुत सारी संशोधन हुई है और बहुत सारी चीज़ों से जो एक कह सकते हैं कि समाज में बिखराव पैदा करता है उसको तोड़ने का काम किया, उस बैरियर को तोड़ा है। पर इस्लाम धर्म में ऐसा कुछ अभी तक नहीं दे, देखा गया है। इस्लाम धर्म में अभी भी जो सात सौ ईस्वी में जो चला था वो भी अभी भी चलता आ रहा है। और इस्लाम धर्म के जो बुद्धिजीवी वर्ग हैं वो भी कहीं ना कहीं बोलने से डरते हैं, कहते हैं कि अगर बोलेंगे तो हम पर फतवा जारी हो जाएगा, हमें हमारा जो धर्म है वो धर्म के जो ठेकेदार हैं वो हमें साइड कर देंगे। इस तरह की बातें हो रही है। तो धर्म की बात सिर्फ चुनाव में होती है और धर्म की एक वास्तविक सच्चाई ये भी है कि धर्म में जो पहले से चलती आ रही है उस बातों पर ना ध्यान दें, धीरे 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 उसमें जो भी गलतियां हैं उसको साइड करें और एक अच्छे समाज की स्थापना के लिए आप जल्द से जल्द इस सब चीजों को छोड़ें। फिर से मैं कह रहा हूं, बड़े बड़े मॉल बन जाने से, बड़े बड़े फैक्ट्री लग जाने से, मेट्रो सिटी आ जाने बन जाने से आपकी शहर का विकास नहीं होगा। आपकी विकास तभी होगा जब अपनी आधी आबादी महिलाओं को प्रतिनिधित्व का मौका देंगे और आपकी मानसिकता विकसित होगी, तभी ये विकासशील कहा जाएगा। हमारे देश में एक प्रथा चली आई है कि महिला सिर्फ घर में रहने के लिए है और कई धर्मों में ये मान्यता है कि खास करके हिंदू धर्म में मान्यता है कि महिलाएं जो है अपवित्र होती हैं, महिलाएं मंदिर की पुजारी नहीं बन सकती है, महिलाएं गिरजाघर के पादरी नहीं बन सकते हैं, महिलाएं मस्जिद की नमाजी नहीं, मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ सकते हैं। इन सभी भ्रांतियां को तोड़िए और एक अच्छे समाज की नींव रखिए, तभी हमारा समाज विकसित होगा। हालांकि हम आज भी उसी दौर से जी रहे हैं जो पहले से जीते आ रहे हैं। अब आगे आपको लगातार सभी चीज़ों पर, खास करके धर्म पर कैसे अफवाह फैलाया जाता है, धर्म को कैसे, धर्म की दीवार को कैसे सहारा ले कर करके अपने आप को प्रमोट किया जाता है, धर्म के ठेकेदार कैसे कैसे नफरत फैलाते हैं समाज में, एक एक चीज़ को मैं एक्सपोज करूंगा अपने माध्यम से, अपने जनता जंक्शन के माध्यम से, और कोशिश करूंगा कि लगातार हर दिन एक सीरीज या हर सप्ताह एक सीरीज लेकर के आऊं। बहरहाल आपको हमारा ये धर्म पर बातचीत कैसा लगा, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगर आप YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज पर देख रहे हैं पेज को लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।